हाय गाइस, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। इस वीडियो में मैं आपको HR Schema के बारे में बताने वाला हूँ। HR का मतलब होता है ह्यूमन रिसोर्स। क्या स्पेशल है इस SCHEMA में? oracle बाय डिफ़ॉल्ट ये SCHEMA हमें प्रोवाइड करता है और इसके अंदर कुछ टेबल्स होती हैं जिन पे सारी क्वेरीज, जो सारी पॉसिबल क्वेरीज हैं, सारे पॉसिबल केसेस हैं, वो अप्लाई किए जाते हैं, जिससे आप SQL को बहुत ही एफिशिएंटली सीख सकते हैं। सारे पॉसिबिलिटीज़ जो SQL में है उसे सीख सकते हैं। ये HR schema, schema हम लोग यूज़र के आ, उस एरिया को बोलते हैं जहाँ पे उसके सारे ऑब्जेक्ट्स स्टोर होते हैं। हर यूज़र को एक SCHEMA अलॉट होता है। अब HR schema Oracle database install करते वक्त अपने आप क्रिएट हो जाता है, बट सम टाइम आप भूल जाते हो अगर इंस्टॉलेशन के वक्त, तो वो SCHEMA क्रिएट नहीं होगा। उस केस में आप उसे बाद में भी इंस्टॉल कर सकते हैं। मैं एक बार आपको HR Schema के ऑब्जेक्ट्स दिखा देता हूँ। ये बहुत फेमस ऑब्जेक्ट्स हैं और बहुत ही फेमस ये रिलेशन है टेबल्स का, जिन पे सारी क्वेरीज परफॉर्म होती हैं। आप oracle की जितनी भी बुक्स देखेंगे या SQL की जितनी भी बुक्स देखेंगे, उसमें आपको जो क्वेरीज परफॉर्म होंगी वो इसी SCHEMA पे परफॉर्म होती है। यहाँ पे हमारे पास टोटल सात टेबल हैं, सेवन टेबल्स हैं। यहाँ पे हमारे पास जो ये क्रो प्रिंट है, क्रो फुट है, ये हमारा, ये मैनी को रिप्रेजेंट करता है, one to many relation, right. For example यहाँ डिपार्टमेंट टेबल है तो यहाँ पे वन टू मैनी रिलेशन है और डिपार्टमेंट में है more than one employees, that is one to many. Simultaneously आप देखोगे कि एम्प्लॉय से भी वन टू मैनी रिलेशन जा रहा है, क्योंकि यहाँ का जो एम्प्लॉय आईडी है उसके मैनेजर आईडी में यहाँ पे फॉरेन की रिलेशन की तरह काम कर रहा है। तो ये SCHEMA आपको अगर आपके database में नहीं है तो आप उसे कैसे क्रिएट करेंगे, ये मैं आपको नेक्स्ट स्लाइड में दिखाता हूँ कुछ स्टेप्स के थ्रू। सबसे पहले आप एक HR यूज़र क्रिएट कर लेंगे। उस यूज़र को क्रिएट करने से नहीं होगा कुछ, उसको प्रिविलेजेस भी देने होंगे कि वो database में टेबल क्रिएट कर सके या उसमें कोई व्यू क्रिएट कर सके, और उसे उसे स्पेस एलोकेट करेंगे ताकि वो टेबल जो क्रिएट करे वो जो है स्टोर हो सके हमारे database में। उसके बाद हमारे पास oracle एक SQL स्क्रिप्ट प्रोवाइड करता है, उस स्क्रिप्ट को रन करना होगा। उस स्क्रिप्ट को रन करते वक्त कुछ स्टेप्स हमें फॉलो करने होंगे। फॉर एग्जांपल पहला स्टेप जैसे हमें HR यूज़र का पासवर्ड देना होगा, जो भी हमने क्रिएट करते वक्त दिया था स्टेप वन में, वो पासवर्ड हमें देना होगा।
सेकेंड स्टेप में हमें टेबल स्पेस नेम देना होता है। टेबल स्पेस वो एरिया होता है database में जहाँ पे सारे सेगमेंट, सारे ऑब्जेक्ट्स स्टोर होते हैं database के। तो टेबल स्पेस नेम मेंशन करना होगा कि HR की जो भी टेबल्स स्क्रिप्ट बनाएगी वो किस टेबल स्पेस में सेव होगी। उसके बाद टेम्परेरी टेबल स्पेस देना होगा। टेम्परेरी टेबल स्पेस database का वो एरिया होता है जहाँ पे टेम्परेरी एक्शंस परफॉर्म होते हैं, लाइक सॉर्टिंग, क्योंकि database में क्वेरीज जब परफॉर्म होती हैं तो सॉर्टिंग की रिक्वायरमेंट होती है। सॉर्टिंग के वक्त जो टेम्परेरी मेमोरी चाहिए होती है ऑपरेशन के लिए, वो टेम्परेरी टेबल स्पेस प्रोवाइड करता है। साथ ही साथ इस स्क्रिप्ट को रन करने में जो एरर आएंगी या सक्सेसफुली अगर वो एग्जीक्यूट होती है तो उन एरर्स के या एग्जीक्यूशन के जो लॉग हैं वो कहाँ पे स्टोर होंगे। अगर वो सपोज एरर देती है तो आपको वो एरर चेक करनी होगी, इसीलिए ये लॉग फाइल लोकेशन भी पूछता है। और पांचवें स्टेप में आपको क्या करना है, HR यूज़र से कनेक्ट करके देखना है। इसमें कुछ स्टेप्स और हैं जो मैं आपको प्रैक्टिकल करते वक्त बताऊंगा। चलिए तो इस यूज़र को हम लोग क्रिएट कर लेते हैं। हम अपने SQL प्रॉम्प्ट पे आ चुके हैं। यहाँ पे हम अपने सिस यूज़र से कनेक्ट कर लेते हैं, सिस, और यहाँ पे password S S D B M, right. Guys, मैंने आपको बताया था जब भी हम कोई यूज़र क्रिएट करते हैं database में तो आपको एक कमांड देना होता है यूज़र क्रिएट करने के लिए, create user, user name identified by उसका पासवर्ड, राइट। लेकिन हम चाहते हैं कि हमारा यूज़र बिना इस प्रीफिक्स के आए, जैसे कि मैंने बताया था कुछ रिस्ट्रिक्शन थे oracle database के पास, oracle database 12c के बाद जो भी यूज़र आप बनाएंगे उसमें सी शार्प शार्प या सी हैश हैश प्रीफिक्स करना होगा। अगर आप इसे भूल जाते हैं तो ये आपको एरर देगा कि आप गलत दे रहे हैं, इनवैलिड कॉमन यूज़र और रोल नेम। तो इस केस में आप क्या करेंगे, आप एक पैरामीटर ऑल्टर करेंगे, ऑल्टर सेशन। ऑल्टर सेशन मतलब जो भी कमांड हम एग्जीक्यूट करेंगे वो सिर्फ करंट सेशन के लिए वैलिड होगा जो अभी अभी आपने यहाँ पे लॉगिन करके क्रिएट किया। यानी अगर इस यूज़र से हम लॉग आउट हो जाएं या दूसरे यूज़र से लॉगिन हो जाएं तो इस कमांड का जो हम एग्जीक्यूट करने जा रहे हैं उसका इम्पैक्ट ख़त्म हो जाएगा। ऑल्टर सेशन सेट, हम कौन सा पैरामीटर सेट करने वाले हैं, oracle स्क्रिप्ट, राइट। इसको आप लोग क्या सेट कर लेंगे, ट्रू, ठीक है। इस, इस, इस पैरामीटर को चेंज करने से क्या होगा, आप वो यूज़र बिना सी, सी शार्प शार्प के या सी हैश हैश के बना पाएंगे। तो हम लोग इसी कमांड को एग्जीक्यूट करने की कोशिश करते हैं दोबारा। आप देखो ये कमांड यहाँ पे फेल हो गया था बट यहाँ पे रन हो गया, तो हमारा HR यूज़र क्रिएट हो चुका है। अब हम इसे कुछ प्रिविलेजेस देते हैं। कौन से प्रिविलेज देंगे हम लोग, कुछ सिस्टम प्रिविलेज देंगे। ग्रांट कमांड होता है, आ, आपका जो कंट्रोल लैंग्वेज है उसका। हमने कहा grant create table and create session. Create table क्यों देते हैं? ताकि वो टेबल क्रिएट कर पाए, और क्रिएट सेशन क्यों देते हैं? ताकि जो है वो लॉगिन कर सके, राइट। तो हमने क्या किया, grant create table create session to HR. इससे क्या हुआ कि HR को आपने कहा कि एडमिन ने ये बोला कि HR को प्रिविलेज देने होंगे अगर उसे क्रिएट टेबल करनी है, राइट। तो उस स्क्रिप्ट को रन करने से पहले आपको ये देना होगा। आपको एक छोटा सा चेंज और करना होगा। आपने HR यूज़र जो क्रिएट किया है उसका टेबल स्पेस बताना होगा कि उसका डिफ़ॉल्ट टेबल स्पेस कौन सा है, यूज़र्स, राइट। और टेम्परेरी टेबल स्पेस कौन सा है, टेम्प, ठीक। ये दो टेबल स्पेस database में है। आपने ये बोला HR यूज़र के जो भी टेबल्स बनेंगे, डेटा टेबल्स जो बनेंगे, जो डेटा स्टोर होगा वो यूज़र्स टेबल स्पेस में होगा, और जो भी टेम्परेरी डेटा वो जनरेट करेगा HR यूज़र वो टेम्प टेबल स्पेस में होगा। तो क्या ये दो टेबल स्पेस एग्जिस्ट हैं कि नहीं, इनको आप देख सकते हो। हालांकि एग्जिस्ट हैं, अदरवाइज वो एरर देता, बट फिर भी आपको देखना है तो table space name from D B A underscore table spaces, मैंने आपको डेटा डिक्शनरी बताई थी। ये डेटा डिक्शनरी एक व्यू है जिसमें आप देख रहे हो, देख सकते हो कि टेबल स्पेस हमारे पास कौन-कौन से हैं, यहाँ पे देख सकते हैं। मैंने स्पेलिंग गलत लिख दिया तो इसको आप देख सकते हो हमारे पास यूजर्स टेबल स्पेस भी है और टेम्परेरी टेबल स्पेस भी है। टेबल स्पेस को मैं किसी दूसरे वीडियो में बहुत डीपली डिस्कस करूंगा। फिलहाल हमको ये कमांड एग्जीक्यूट करना था क्योंकि हमें HR Schema क्रिएट करना है और ये हमारे स्टेप्स का एक स्टेप था कि उसका हमें टेबल स्पेस मेंशन करना होगा, राइट। तो ये हमने यूज़र क्रिएट कर लिया, उसको टेबल स्पेस दे दिया। अब हम उसको क्या ग्रांट करेंगे कि आ, वो टेबल स्पेस में कितना स्पेस यूज़ कर सकता है। तो grant unlimited table space to H R. Unlimited table space का मतलब है टेबल स्पेस में जितना चाहे वो डेटा स्टोर कर सकता है। It depends on the storage capacity. बाकी स्टोरेज कैपेसिटी जितना वो डेटा उसमें और टेबल स्पेस का जो भी साइज़ होगा उतना डेटा जो है वो स्टोर कर सकता है। तो हमारा ये काम हो गया, हमारा HR यूज़र क्रिएट हो चुका है, हम उसे प्रिविलेजेस दे चुके हैं, टेबल स्पेस उसका हम डिफ़ॉल्ट बता चुके हैं कि उसके ऑब्जेक्ट कहाँ स्टोर होंगे, प्लस हम उसको कोटा भी दे चुके हैं डेटा स्टोर करने का। इसके बाद हमें क्या करना है, स्क्रिप्ट रन करनी है। आपको स्क्रिप्ट कहाँ मिलेगी, जहाँ भी आपने oracle इंस्टॉल किया है। जैसा मेरा सी फोल्डर में ऐप में जो हमारा यूज़र है वहाँ पे जाके आपको एक डेमो फोल्डर मिलेगा। ये oracle होम है, जो भी आपने oracle इंस्टॉल किया होगा। तो डेमो फोल्डर में आपके पास SCHEMA फोल्डर है, उसके अंदर ह्यूमन रिसोर्स फोल्डर है, वहाँ पे एक स्क्रिप्ट है HR अंडरस्कोर मेन, जैसा कि मैंने आपको स्लाइड में बताया था। अब इस स्क्रिप्ट को हमें रन करना है। इस स्क्रिप्ट को रन करने के लिए मैं ये पाथ कॉपी कर लेता हूँ ऊपर से, और कमांड प्रॉम्प्ट पे हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले HR यूज़र से कनेक्ट कर लेते हैं। ओके, यहाँ पे उस स्क्रिप्ट को हम रन करते हैं। ठीक है, हम इस स्क्रिप्ट को रन करेंगे। हमारी स्क्रिप्ट का नाम क्या है, H R underscore main dot S Q L. आप देख सकते हो H R underscore main dot S Q L file है ये। इस स्क्रिप्ट को रन करते हैं तो सबसे पहले ये हमसे पासवर्ड पूछ रहा है HR का, तो हमने बता दिया। टेबल स्पेस मैंने बताया था, यूज़र्स टेबल स्पेस है, जो भी डेटा उसका स्टोर होगा वो यूज़र्स टेबल स्पेस में होगा। टेम्परेरी टेबल स्पेस का नाम है टेम्प, और जो हमारा लॉग फाइल है, लॉग फाइल की लोकेशन आप यहाँ देख दे सकते हो। बाय डिफ़ॉल्ट एक लोकेशन ये रखता है, तो हमने इसे क्या किया, इस लोकेशन को यहाँ पे पेस्ट कर दिया। अब ये पैराम ये यहाँ हम कॉपी पेस्ट कैसे कर रहे हैं राइट क्लिक से, वो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। आप यहाँ पे कमांड प्रॉम्प्ट के प्रॉपर्टीज़ में आएंगे और क्विक एडिट मोड आपका ओपन होना चाहिए पेस्ट करने के लिए। तो लॉग फाइल लोकेशन हमने दे दी और हम इसे एंटर कर देते हैं, तो आप देखोगे ये स्क्रिप्ट रन होना शुरू हो जाएगी। ओके, तो हमारी जो है स्क्रिप्ट सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुकी है। हम HR से ऑलरेडी कनेक्टेड हैं और हम यहाँ पे देख सकते हैं table name from user underscore table. मैंने आपको डिक्शनरी व्यू बताया था, यूज़र की जो टेबल क्रिएट की है उसने अपने SCHEMA में, वो टेबल देखने के लिए यूज़र अंडरस्कोर टेबल्स का यूज़ करते हैं। तो आप देख सकते हो ये सारी टेबल्स जो मैंने आपको एक स्लाइड में दिखाई थी वो आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। आप देख सकते हो, है ना, ये सारी सातों की सातों टेबल आपको यहाँ दिखेंगी और ये इन टेबल्स में आप सारी क्वेरीज परफॉर्म कर सकते हैं। जो भी आप कहीं बुक में पढ़ते हैं या कहीं एग्जाम्पल में ऑनलाइन देखते हैं तो ये आपको यहाँ पे मिल जाएगा। हालांकि आपको पिछले कुछ लोकेशन में, पिछले जो वीडियोस हैं मैंने उस पर आपको आ, अपनी टेबल क्रिएट की थी हम लोगों ने, वो भी ऑलमोस्ट इसी SCHEMA पे बेस्ड थी। मैं आपको दिखा देता हूँ। First name comma last name comma salary from employees, ये हमारी HR यूज़र की टेबल है, देख सकते हो 107 एम्प्लॉय हैं आप। इसी तरह हमारे पास क्या है, department ID comma department name from employees.
Oh sorry, from departments, right? Department name department table में है। So we have 27 departments and 107 employee. यहाँ पे आप वो सारे ऑपरेशन कर सकते हैं जो मैंने आपको बताए हैं। जैसे कि हम लोग एक ज्वाइन कर लेते हैं, जैसे डिपार्टमेंट नेम डिपार्टमेंट टेबल से है, फर्स्ट नेम और last name table, last name column employees table से है। From employees E inner join departments D on E dot department ID equal to D dot department ID, right. तो आप देख सकते हैं यहाँ उनका डिपार्टमेंट नेम आ रहा है और क्योंकि एक इनर ज्वाइन था इसीलिए सिर्फ मैचिंग रिकॉर्ड देगा। तो जो भी हमारे नॉन मैचिंग रिकॉर्ड हैं, जैसे कि यहाँ पे एक रिकॉर्ड नहीं आ रहा है, टोटल एम्प्लॉय 107 है बट 106 आ रहे हैं क्योंकि वो डिपार्टमेंट आईडी उसका मैच नहीं कर रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने ज्वाइनिंग परफॉर्म की HR Schema में। आप, आप इन रिलेशन के बेस पे कोई भी query, group function, single row function इस पर परफॉर्म कर सकते हैं। तो गाइस इस वीडियो में मैंने आपको ये बताया कि आप एक HR Schema कैसे क्रिएट करेंगे, क्योंकि इस, आपको ऑनलाइन जो भी एग्जांपल्स मिलेंगे क्वेरीज पे वो इसी स्कीमा पे मिलते हैं। साथ ही साथ जो बुक्स आती हैं SQL में उसमें भी आपको ये स्कीमा मिलेगा। सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि जब भी आप SQL प्रैक्टिस करें तो आपके पास ये स्कीमा हो, और नहीं है तो ये स्टेप मैंने आपको बताया, ये आपको फॉलो करने हैं और आप अपना HR Schema क्रिएट कर लेंगे। गाइस नेक्स्ट वीडियो में मैं कुछ आपको प्रिविलेजेस के बारे में बताने वाला हूँ, तो इस वीडियो के लिए इतना ही। Thanks for watching.